नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। जी हाँ दोस्तों, आइए आज के outsourcing कच्चे कर्मचारी जुड़ी कुछ खबरों को जल्दी से जान लेते हैं, कहां से क्या खबर आई है। तो शुरुआत करते हैं दोस्तों कुछ ऐसे प्रोग्रामों से जो आज के अर्जेंट हैं आज की डेट में। सबसे पहले तो ये देख लेते हैं, बता दें दोस्तों आप लोगों को जो हरियाणा परिवार पहचान पत्र अथॉरिटी है PPP दोस्तों, उसके तहत जो गांव में ऑपरेटर लगने थे लोकल ऑपरेटर क्रीड डिपार्टमेंट के तहत दोस्तों, तो उसकी जो फार्म भरने की लास्ट डेट थी वो है आज। जी हाँ, 17 नवंबर तक इसको दोस्तों बढ़ा दिया गया है, पहले ये थी 15 नवंबर, तो आज की लास्ट डेट है। जिस भी साथी ने अप्लाई नहीं किया है या फिर करना चाहता है तो वो अप्लाई कर ले। आज तक दोस्तों ये जो लिंक है अप्लाई करने का ऑनलाइन, ये एक्टिवेट रहेगा। तो 15 से 17 इसकी डेट है कर दी गई थी, तो आज ये न्यूज़पेपर में आया हुआ है। जिस भी साथी को इसको जो है भरने का जिन्होंने भी प्लान बनाया हुआ है, नहीं भरा है या फिर रह गया था, 15 तारीख लास्ट डेट थी, तो आज भी इसको अप्लाई कर पाएंगे। आज लास्ट डेट है इसकी। इस जो पोस्ट का नाम रहेगा CPLO, ठीक है, यहाँ पर बताया गया है पंचायत लोकल ऑपरेटर दोस्तों, यहाँ पर ये रहेगा, क्रीड की डिपार्टमेंट की तरफ से लगाया जाएगा, यानी कि जो फैमिली आईडी का काम करता है क्रीड डिपार्टमेंट। आगे बढ़ते हैं, आज का एक और जो कार्यक्रम है वो भी देख लीजिए। यहाँ पर दोस्तों करनाल से अपडेट आ रही है, मांगों की अनदेखी के विरोध में आज विरोध प्रदर्शन करेंगे कर्मचारी। तो आज विरोध प्रदर्शन करने जा रहे हैं कर्मचारी। ये इसलिए पहले दिखाई जा रही है दोस्तों खबरें क्योंकि आज के कार्यक्रम में पता चलना चाहिए मॉर्निंग में ही, ताकि जो साथी जाना चाहते हैं प्रोग्रामों में इस तरह के विरोध प्रदर्शनों में वो जा सकें। तो यहाँ पर 17 नवंबर को जोरदार प्रदर्शन किया जाएगा सर्व कर्मचारी संघ की तरफ से बताया गया है दोस्तों। यहाँ पर जो कर्मचारी हैं प्रदेश में कार्यरत तमाम विभागों के कच्चे कर्मचारियों का न्यूनतम वेतन 26,000 रुपये दिए जाने, कौशल रोजगार निगम के तहत लगे कर्मचारियों को पक्का करवाने, समय पर वेतन जारी करवाने, सफाई कर्मचारियों की मांगों का हल करवाने जैसी मांगों को लेकर यहाँ पर आज प्रदर्शन करने जा रहे हैं कर्मचारी हैं जो यहाँ पर बताया गया है। जिला उपायुक्त के माध्यम से जो मुख्यमंत्री हरियाणा सरकार है उसके नाम ज्ञापन यहाँ पर सौंपा जाएगा। तो आज का दोस्तों ये कार्यक्रम है। आगे बढ़ते हैं, अब देख लेते हैं जो मुख्य खबरें हैं यहाँ पर देख लीजिए। कौशल रोजगार निगम की भर्तियों में भी अनुभव के आधार पर आयु में 5 वर्ष की छूट मिलेगी। जी हाँ, 5 वर्ष की छूट मिलेगी यहाँ पर कौशल रोजगार निगम के तहत जो कर्मचारी अनुभव के आधार पर लगेंगे। जी हाँ, ये अनुभव दोस्तों गवर्नमेंट डिपार्टमेंट का होना चाहिए। इसके संबंध में लेटर भी जारी किया गया था कल की डेट में, वो लेटर भी आप लोगों को दिखा देते हैं। ये वो लेटर है जिस पर हमने कल शाम को ही वीडियो बना दी थी। जिन साथियों ने अब तक इसको नहीं देखा, विस्तार से हमने इस वीडियो में बताया गया है। इसमें जो रिजर्व कैटेगरी है उसको 5 साल की छूट दी जाएगी और जिसके पास गवर्नमेंट डिपार्टमेंट का एक्सपीरियंस उसको भी 5 साल की छूट दी जाएगी और 58 साल तक नौकरी कर पाएंगे कौशल रोजगार निगम में, अगर कोई भी लगा हुआ है कौशल रोजगार निगम के तहत। दोस्तों ये अगर आपको विस्तार से जानना है तो इससे पहले वाली वीडियो आप लोग जाकर देख सकते हैं इस वीडियो के बाद में। अब आगे बढ़ते हैं, देख लीजिए नारायणगढ़ से खबर है, सफाई कर्मचारियों के शोषण पर नगरपालिका नारायणगढ़ का मूक दर्शक बनना शर्मनाक है। जी हाँ, बता दें आप लोगों को साथियों, यहाँ पर कई दिनों से ये जो प्रदर्शन है चल रहा है। नारायणगढ़ नगर पालिका के प्रांगण में कर्मचारी बैठे हुए हैं समान काम समान वेतन की मांग को लेकर। जी हाँ, समान काम समान वेतन की मांग को लेकर कर्मचारी लगातार डटे हुए हैं और अपनी मांगों पर अड़े हुए हैं। ये चाहते हैं कि समान काम समान वेतन लागू किया जाए और जो इनका बकाया एरियर बनता है वो भी दोस्तों एक साथ इनका जारी किया जाए। तो समान काम समान वेतन की मांग को लेकर कर्मचारी अभी भी डटे हुए हैं। यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, देख लेते हैं सिरसा से खबर है। बता दें आप लोगों को, लंबित मांगों को लेकर संघ करेगा आंदोलन। जी हां, अनुबंधित विद्युत कर्मचारी संघ दोस्तों ये प्रदर्शन करने जा रहा है अपनी मांगों को लेकर। तो अनुबंधित विद्युत कर्मचारी संघ की दोस्तों मीटिंग हुई है, जिसमें इन्होंने यहाँ पर तय किया है कि यहाँ पर जो 28 नवंबर को गुरुग्राम और पंचकुला में और 5 दिसंबर को रोहतक व हिसार में विरोध प्रदर्शन करते हुए मुख्य अभियंता के माध्यम से मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन सौंपा जाएगा। तो 22 जिलों से सैकड़ों कार्यकर्ता इस जो है प्रोग्राम में भाग लेंगे। इनकी भी प्रमुख मांगे दोस्तों यहाँ पर बताया गया है। एलटीसी जोखिम भत्ता, सभी कच्चे कर्मचारियों के लिए नियमितीकरण की पॉलिसी, 58 साल तक रोजगार सुरक्षा। जी हाँ, सबसे बड़ा जो एक तरह से मांग होती है वो है रोजगार सुरक्षा। रोजगार सुरक्षा यानी कि नियमित किए जाना, पक्के किए जाना, अनुबंधित कर्मचारियों को पदोन्नति देना और पार्ट टाइम कर्मचारियों को कौशल रोजगार निगम में शामिल करना, सब स्टेशन यार्डस्टिक को 5 से 7 करना वह अन्य कई कच्चे कर्मचारियों की मांगों के हित में यहाँ पर ये आवाज़ उठाई जाएगी। तो अनुबंधित विद्युत कर्मचारी संघ एक बार फिर से लामबंद होता हुआ नजर आ रहा है और अपनी मांगों को यहाँ पर उठाया जाएगा। आगे बढ़ते हैं, महेंद्रगढ़ भास्कर से अपडेट है। सभी सांसदों को सीएम के नाम ज्ञापन सौंपेंगे ट्यूबवेल ऑपरेटर। तो दोस्तों यहाँ पर gramin tubewell operator जो लगे हुए पब्लिक हेल्थ gramin tubewell operator दोस्तों ये अपनी मांगों को लेकर दोस्तों 10 सांसदों को ज्ञापन सौंपेंगे। हरियाणा के जो 10 सांसद बनते हैं, इन्होंने यहाँ पर बताया है जिला महेंद्रगढ़ के ट्यूबवेल ऑपरेटरों का प्रतिनिधिमंडल 20 नवंबर को, जी हाँ 20 नवंबर को महेंद्रगढ़ भिवानी क्षेत्र के सांसद चौधरी धर्मवीर सिंह को ज्ञापन सौंपेगा अपनी मांगों को लेकर। तो यहाँ पर कर्मचारी चाहते हैं कि gramin safai karmchariयों की तर्ज पर इनको 15,000 रुपये वेतन दिया जाए, हर महीने की 7 तारीख तक वेतन दिया जाए, रेनकोट, वर्दी, धुलाई भत्ता ये सब इनको दिया जाए और जो छुट्टियाँ होती हैं इनकी जो नियम के अनुसार मिलनी चाहिए वो सारी की सारी लागू होनी चाहिए। gramin safai karmchari जुड़ी खबर देख लेते हैं। यहाँ पर भिवानी से अपडेट है। gramin safai karmchari यूनियन ने जलाया प्रदेश सरकार का पुतला। जी हाँ, 1000 रुपये वेतन वृद्धि को बताया ना काफ़ी, मांगे पूरी न होने के कारण यहाँ पर कर रहे हैं विरोध। तो लंबे समय से दोस्तों ये डटे हुए हैं gramin safai karmchari। बताया गया है 1000 रुपये जो वेतन वृद्धि की थी उससे ये खुश नहीं है। सरकार ने जो घोषणा की थी मुख्यमंत्री साहब ने, भाई दिवाली से पहले 1000 रुपये दोस्तों इनका वेतन वृद्धि की घोषणा हुई थी, लेकिन कर्मचारी चाहते हैं कि 26,000 रुपये वेतन इनका लागू किया जाए। जी हाँ, 26,000 रुपये ये मांग रहे हैं, जबकि बढ़ने के बाद भी इनकी मात्र 15,000 रुपये ही सैलरी होगी। तो काम का दबाव इनके ऊपर काफ़ी ज़्यादा होता है और ये चाहते हैं कि नए सफाई कर्मचारियों की भी भर्ती की जाए। 400 की आबादी पर दोस्तों एक सफाई कर्मचारी की भर्ती की जाए, क्योंकि काफ़ी लंबे समय से ये लगे हुए हैं, तो तब से लेकर अब तक जनसंख्या काफ़ी बढ़ चुकी है, गाँव के विस्तार हो चुके हैं, गांव जैसे कि पता है आबादी बढ़ती रहती है, एरिया बढ़ता रहता है, तो कर्मचारियों की संख्या भी उस हिसाब से बढ़ती रहनी चाहिए। तो यहाँ पर इन्होंने ये मांग की है 26,000 रुपये वेतन और 400 की आबादी पर एक सफाई कर्मचारी। तो करनाल में भी कर्मचारी जो है प्रदर्शन यहाँ पर कर रहे हैं, ग्रामीण सफाई कर्मचारी। आगे देख लेते हैं, यहाँ पर एक अपडेट है सक्षम युवाओं के लिए, जो भी साथी इससे जुड़े हुए हैं या जो भी इसके बारे में जानते हैं। बता दें यहाँ पर पुरानी भत्ता स्कीम 20% ने भी नहीं दिया शपथ पत्र। तो शपथ पत्र की दोस्तों यहाँ पर बताया गया है कि भाई हर साल कोई शपथ पत्र देना पड़ता है। अब जो साथी यहाँ पर काम करे उनको ज़्यादा पता होगा इसके बारे में, तो वो ज़रूर दे दें। लेकिन इस बार अपडेट ये ज़रूर आ रही है कि भाई इस बार जो कैंडिडेट है वो इस फार्म को भरने में रुचि नहीं दिखा रहे हैं, क्योंकि पैसे कम मिलते हैं जबकि नियम और कानून ज़्यादा लगा दिए गए हैं। जी हाँ, नियम कानून ज़्यादा लगा दिए गए हैं, बहुत ही ज़्यादा सख्त बना दिए गए हैं। उन नियमों कानूनों को पूरा नहीं कर पा रहे बहुत सारे बच्चे, जिससे वो फार्म अप्लाई नहीं कर पा रहे हैं बेरोजगारी भत्ते का। तो बताया गया पुराने भत्ता पात्रों में से 20% ने भी शपथ पत्र जारी नहीं किया है और शपथ पत्र जमा नहीं करवाया है। शपथ पत्र जमा नहीं करवाने पर इनका बेरोजगारी भत्ता बंद हो सकता है। तो यहाँ पर इन्होंने बताया है महेंद्रगढ़ रोजगार कार्यालय में करीब 750, तो नारनौल रोजगार कार्यालय में 550 बेरोजगार पुरानी भत्ता स्कीम के लाभार्थी हैं। इनको अपना भत्ता चालू रखने के लिए हर वर्ष शपथ पत्र देना होता है, तो कौन सा देना होता है वो उन्हीं को पता होगा, लेकिन अपडेट आप लोगों के लिए है, अगर देना है तो आप लोग जरूर दे दीजिए और जानकारी नहीं है तो कार्यालय से जरूर संपर्क कर लें। सोनीपत से देख लीजिए, 3 दिवसीय मजदूर किसान पड़ाव में आशा वर्कर भी होंगी शामिल। तो आशा वर्करों ने भी दोस्तों यहाँ पर शामिल होने का निर्णय लिया है। 26, 27, 28 नवंबर को पंचकुला में होने जा रहे 3 दिवसीय मजदूर किसान पड़ाव में दोस्तों आशा वर्करों ने यहाँ पर ये भाग लेने का निर्णय किया है। तो बता दें भाई लंबे समय तक आशा वर्करों ने प्रदर्शन किया था, अभी भी कुछ दिन पहले ही, और इनको 2100 रुपये की वेतन वृद्धि की घोषणा मुख्यमंत्री साहब ने की थी और 1500 रुपये वेतन वृद्धि का जो सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से इनको मिलता है उसमें भी एक तरह से सिफारिश करने की, लेटर भेजने की सरकार को बोला था। तो यहाँ पर अब कर्मचारी हैं जो आशा वर्कर हैं, एक बार फिर से यहाँ पर मजदूरों की जो किसान मजदूर का जो पड़ाव डलने जा रहा है 3 दिवसीय, उसमें भाग लेने का इन्होंने निर्णय लिया है पंचकुला में। इसके बाद नारनौंद देख देख लेते हैं। नारनौंद से अपडेट है। मनरेगा में कार्यरत रोजगार सहायकों ने सरकार से वेतन बढ़ाने की की है मांग। तो मनरेगा में कार्यरत दोस्तों रोजगार सहायकों ने सरकार से मानदेय बढ़ाने की गुहार लगाते हुए कहा है कि वह लंबे समय से दोस्तों रोजगार सहायक के पद पर काम कर रहे हैं। पिछले काफ़ी समय से सरकार ने हमारा मानदेय नहीं बढ़ाया है। उनकी सरकार से मांग है कि मानदेय को बढ़ाकर 20,000 रुपये किया जाए। तो 20,000 रुपये की मांग कर रहे हैं सैलरी की ये जो रोजगार सहायक हैं जो मनरेगा के तहत लगे हुए हैं। अन्य प्रदेशों में भी रोजगार सहायकों का वेतन 20,000 से ऊपर है, तो ये 20,000 सैलरी मांग रहे हैं। हांसी बरवाला से ही अपडेट देख लेते हैं। फायर ब्रिगेड के कर्मचारियों ने मीटिंग कर सरकार के खिलाफ की है नारेबाजी। तो समान काम समान वेतन और पेरोल कर्मचारियों की वेतन वृद्धि न होने जैसी मांगे रखी हैं। तो यहाँ पर फायर ब्रिगेड के जो कर्मचारी हैं दोस्तों प्रदर्शन कर रहे हैं अपनी मांगों को लेकर। इन्होंने बताया है समान काम समान वेतन लागू, 3 साल से पेरोल कर्मचारियों को वेतन वृद्धि न होना, वर्दी अलाउंस, पक्के कर्मचारियों को बिना शर्त ACP का लाभ देने जैसी जो प्रमुख मांगे हैं उन पर दोस्तों इन्होंने अपना जो है ध्यान दिलवाया है अपने अधिकारियों का। और हिसार से ही अपडेट है, 18 और 19 को निकाय मंत्री के आवास के सामने नगरपालिका कर्मचारी डालेंगे महापड़ाव। तो नगरपालिका कर्मचारी संघ एक बार फिर से यहाँ पर 18-19 को पड़ाव डालने जा रहा है महापड़ाव। जी हाँ, यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे 2 दिवसीय ये महापड़ाव रहेगा। निकाय मंत्री के आवास पर बताया गया 18 नवंबर को सुबह 10 बजे से लेकर अगले दिन 19 नवंबर दोपहर 2 बजे तक ये प्रदर्शन रहेगा। तो यहाँ पर निकाय मंत्री के आवास पर प्रदर्शन करने जा रहे हैं नगरपालिका कर्मचारी। तो दोस्तों ये थी सारी की सारी आज की आउटसोर्सिंग कच्चे कर्मचारी जुड़ी खबरें। अगर आप भी चाहते हैं हरियाणा में एजुकेशन से रिलेटेड कच्चे कर्मचारी जुड़ी खबरें समय पर पाना तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you very much.